कुछ ज्योतिषीय टोटके दिए गए हैं जिनका उपयोग आप नौकरी में पदोन्नति पाने के लिए कर सकते हैं। एक, शनिदेव की पूजा करें। कर्म और आपके कर्मों के स्वामी शनिदेव आपको आपके कर्म के आधार पर पुरस्कृत करते हैं। इसलिए यदि आप अच्छा करते हैं या कड़ी मेहनत करते हैं तो शनिदेव आपको आपके प्रयासों के लिए पुरस्कृत करेंगे। इसलिए जब आप सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त करने में असफल होते हैं, या इस मामले में पदोन्नति कड़ी मेहनत के बावजूद, ऐसे मामलों में भगवान शनि को प्रसन्न करना आवश्यक हो जाता है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए सबसे उत्तम दिन शनिवार है। और यहाँ बताया गया है कि आपको शनि देव की पूजा कैसे करनी चाहिए। प्रत्येक शनिवार को ब्रह्म मुहूर्त में उठें। साथ ही अपनी परेशानी के बारे में जानने के लिए आप हमारे ज्योतिषियों से बात कर सकते हैं। इसके बाद अपनी दैनिक गतिविधियाँ करें और फिर स्नान करें। अपने पूजा स्थान को साफ करें और पूरे विधि विधान से शनिदेव की पूजा करें। आप शनि मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। शनि मंत्र और श्री शनि देव्या नमो नमः, ओम श्री शनि देव्या शांति भव, ओम श्री शनि देव्या शुभम फल, ओम श्री शनि देव्या फल प्राप्ति फल। आप जरूरतमंदों को तिल, तेल और छाया का बर्तन भी दान करें। सात मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से भी आपको नौकरी मिलने का सौभाग्य प्राप्त हो सकता है। दो, भगवान सूर्य की पूजा करें। ज्योतिष में सूर्य को सभी ग्रहों का राजा कहा जाता है। ग्रह सूर्य आपके जीवन में उच्च पदों को नियंत्रित करता है। इसके अलावा सूर्य ग्रह सफलता और प्रगति का कारक भी है। इसलिए अपने लिए पदोन्नति पाने के लिए रविवार के दिन भगवान सूर्य की पूजा करना महत्वपूर्ण है। ज्योतिष के अनुसार सूर्य की पूजा करने के कुछ तरीके इस प्रकार हैं। रविवार को सूर्योदय से पहले उठना शुरू करें। अच्छी बात यह है कि उठने के बाद स्नान करें और अपनी नग्न आंखों से उगते सूरज को देखें और सूर्य भगवान से प्रार्थना करें। अन्य कार्य दिवसों में प्रतिदिन सुबह सूर्य को जल चढ़ाने की आदत डालें। सूर्य की कृपा पाने के लिए बारह मुखी रुद्राक्ष धारण करें। आदित्य हृदयम स्तोत्र का जाप करें। भगवान सूर्य से संबंधित पदोन्नति पाने का अंतिम ज्योतिषीय उपाय है कि सूर्य यंत्र को स्थापित करें और इसके सामने सूर्य बीज मंत्र ओम हर ह्रीं ह्रीं सह सुसूर्याय नमः का जाप करें। तीन, हनुमान जी की पूजा करें। भगवान हनुमान को संकट मोचन हनुमान के रूप में भी जाना जाता है और इसलिए वे आपके जीवन से जुड़ी कई समस्याओं से निपटने में आपकी मदद कर सकते हैं। अगर आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा है या आपका वेतन कुछ समय से स्थिर है, तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा निम्न विधि से करें। यदि आपके पास हनुमान जी की मूर्ति या तस्वीर नहीं है, तो मंगलवार को शुभ मुहूर्त में एक मूर्ति या तस्वीर खरीद कर लाए। अब हनुमान जी की तस्वीर या मूर्ति को उस दिशा में रखें जहां सोते समय आपका सिर रखा हो। हनुमान जी की कृपा पाने के लिए प्रतिदिन बजरंग बली मंदिर के दर्शन करें।
मंदिर में मंगलवार और या शनिवार को चमेली का तेल जलाएँ। आप मंगलवार को मंदिर में भगवान हनुमान को सिंदूर चढ़ाने पर भी विचार कर सकते हैं। आपको परेशान करने वाली किसी भी समस्या से छुटकारा पाने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करना सबसे अच्छा उपाय है। मंगलवार के दिन बजरंग बाण का पाठ करें। यदि आप विदेश में नौकरी के अवसर की तलाश में हैं, तो अपने लिए हवा में उड़ते हुए हनुमान जी की तस्वीर लगाएँ। तस्वीर को हॉल या लिविंग एरिया में लगाएँ। चार, माँ काली की पूजा करें। एक अन्य ज्योतिषी ने आपको पदोन्नति मिलने की संभावना बढ़ाने के लिए माँ काली की पूजा करने का सुझाव दिया है। ज्योतिषियों का मानना है कि नौकरी में पदोन्नति पाने के अचूक तरीकों में से एक है। माँ काली की पूजा के अलावा आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक आसान उपाय भी आजमा सकते हैं, जहां आपको सोमवार के दिन सबसे पहले काले चावल को सफेद कपड़े में बांधना है। फिर उन चावलों को अपने घर या मंदिर में माँ काली को अर्पित करें। वही चावल जरूरतमंदों को दान करें। पाँच, भगवान शिव की पूजा करें। वैदिक ज्योतिष के अनुसार भगवान शिव की पूजा करने से भी जातक को लक्ष्मी की कृपा मिलती है। इसलिए यदि नौकरी में पदोन्नति प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवान शिव की पूजा करना आवश्यक है और यहाँ इसे करने का सबसे अच्छा तरीका है। यदि आप अपने जीवन में शिव का आशीर्वाद चाहते हैं तो प्रतिदिन शिवलिंग पर जल चढ़ाएं। साथ ही शिवलिंग पर अक्षत भी चढ़ाएं। कच्चे दूध से रुद्र अभिषेक या शिवलिंग अभिषेक आपके जीवन से बहुत सारी चिंताओं को दूर कर सकता है। इससे आपको नौकरी में प्रमोशन मिलने में भी मदद मिलेगी। इसके अलावा शिव मंदिर में जाते समय शिव को बेल के पत्ते चढ़ाएं। केदारनाथ की तरह शिव धन की यात्रा करने की भी सलाह दी जाती है। साथ ही शिव से किया गया वादा कभी भी अधूरा न छोड़ें। छह, भगवान विष्णु की पूजा करें। सिर्फ प्रमोशन पाने के अलावा अगर आप अपने लिए कोई नई नौकरी नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो ऐसे में भगवान विष्णु की पूजा करना आपके काम आ सकता है। भगवान विष्णु भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं और इस प्रकार आपको नई नौकरी, मूल्यांकन या यहाँ तक कि पदोन्नति पाने में भी मदद कर सकते हैं। भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए कोई भी गलत काम न करें और गुरुवार के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में दर्शन करें। गुरुवार के दिन केले के पेड़ पर जल चढ़ाएं। कहा जाता है कि गुरुवार के दिन पीला वस्त्र धारण करने से जातक को भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। गुरुवार के दिन किसी मंदिर में पीली वस्तु का दान करें। सात, गायों की सेवा करें। लोगों के बीच ये धारणा है कि गाय की सेवा करने से अपने फायदे मिलते हैं। ज्योतिषी सलाह देते हैं कि व्यक्ति को जीवन में प्रगति सुनिश्चित करने के लिए प्रतिदिन गाय मां की सेवा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपकी पदोन्नति या वेतन वृद्धि होगी। ऑफिस के लिए निकलते समय कुछ आटा और गुड़ अपने साथ ले जाएं। फिर रास्ते में जहां कहीं गाय दिखे वहां आटा और गुड़ खिलाएं।
खाना बनाते समय हमेशा एक रोटी गाय के लिए छोड़ दें। आठ, पक्षियों को अनाज खिलाना। नौकरी या पदोन्नति चाहने वाले जातकों को पेशेवर क्षेत्र में वांछित परिणाम के लिए पक्षियों को अनाज खिलाना चाहिए। ज्योतिषियों के अनुसार छत या बालकनी पर पक्षियों के लिए पीने के पानी की सुविधा बनाना भी नौकरी में पदोन्नति या वांछित स्थानांतरण पाने का एक तरीका है। और सर्वोत्तम परिणामों के लिए आपको इन उपायों को जरूर अपनाना चाहिए। एक कटोरी में सात अलग अलग तरह की दालें या अनाज मिलाएँ। आप विभिन्न प्रकार की दालें चुन सकते हैं जैसे गेहूँ, ज्वार, मक्का, बाजरा, चावल, दालें। अब रोज सुबह इस मिश्रित अनाज को पक्षियों को खिलाएँ। नौकरी में प्रमोशन के लिए ऊपर बताए गए ज्योतिषीय उपायों के अलावा और भी कई उपाय हैं जिन्हें आजमाकर आप अपने लिए प्रमोशन पा सकते हैं। उन्हें यहाँ देखें। यदि जाड़े में तरक्की पाने के उपाय खोज रहे हैं तो गरीबों को काला कंबल दान करें। थोड़ी सी खादी हल्दी लेकर बहते पानी में डाल दें। जब भी आप अपने घर से बाहर निकले तो सबसे पहले अपने दाहिने पैर से बाहर निकलना सुनिश्चित करें। सोमवार के दिन मोती रत्न को चांदी की अंगूठी में धारण करें। घर में पीपल का पेड़ लगाएँ और पदोन्नति की कामना करते हुए प्रतिदिन उसमें जल चढ़ाएँ। पिता का आशीर्वाद प्राप्त करें। एक लाल कपड़ा लें और उसमें एक नारियल बाँध लें। नौकरी में पदोन्नति की प्रार्थना करते हुए नारियल को पूर्व दिशा में बहने वाली नदी में प्रवाहित करें। इसे रविवार या मंगलवार को करें। प्रत्येक गुरुवार को बिना पेड़ को छुए पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएँ। शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले सोमवार के दिन सिद्धयोग में तीन गोमती चक्रों को चांदी के तार में बांध कर रखें। अगर नौकरी के लिए इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो अपने सिर के चारों ओर एक नींबू को सात बार घेर लें। वही नींबू अपनी जेब या बैग में रखें और शाम को बहते पानी या किसी सुनसान जगह पर बहा दें। अनंतमूल की जड़ को अपने तकिए के नीचे रखने से आपको विदेश में नौकरी पाने में मदद मिलेगी। प्रत्येक शनिवार को एक पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाकर सात फेरे करें। पीपल के ग्यारह पत्ते लें और उन पर लाल सिंदूर से राम राम लिखें। फिर इन पत्तों से मौली की माला बनाकर नौकरी में पदोन्नति की प्रार्थना करते हुए हनुमान जी को पहनाएँ। ऐसा लगातार सात शनिवार तक करें। सुनिश्चित करें कि आपका दसवां भाव मजबूत है। यकीन न हो तो अपनी जन्म कुंडली किसी अच्छे ज्योतिषी को दिखा दें। नौकरी में तरक्की के लिए इन उपायों को अपनाएँ और परिणाम खुद देखें।